एक कोश्चन है जो कि इस से सीजल ने पूछा जाता है ठीक है डिरेक्ट कोंसेप्ट के कोश्चन है अगर आपको कॉस थीटा का वैल्यू पता है क्या क्या होता फर्मूला वन माइनस साइन स्क्वार थीटा होता है माइनस वन होता है जो यह फॉर्मूला है यह अपलाई होगा वैसे एक और फॉर्मूला होता है वह होता बिरेंख गाला यहाद थीटा 1 plus 10 square theta इससे related और भी फर्मूला है revision के लिए आप देख लो जैसे कि sin 2 theta भी होता है 2 sin theta cos theta होता है ठीक है theta लगा देना अपने से sin 3 theta भी होता है sin 3 theta में होता है 3 sin theta minus 4 sin cube theta cos 3 theta भी लिख लो cos 3 theta अगर नहीं मालूम देख लो revision के लिए बहुत जरूरी है 4 cos cube theta minus 3 cos theta ठीक है यह सारे formula अपने आप में बहुत important है यहाँ पर क्या प्लाई होगा यहाँ बस एक formula आपको यह मालूम रहे है तो आप direct कर सकते है cos 2 theta लगा होगा यहाँ पर theta 15 degree question में दिया हुआ है तो हो जागा कि under root 3 by 2 यह अलग pencil ले लेते हैं क्या यहाँ पर देखो यह हो जागा under root 3 by 2 मैंने theta को क्या लिया है 15 2 theta is equal to 30 cos 30 degree is equal to क्या होता है under root 3 by 2 1 यहाँ देखो 1 minus होता है तो यह जो है यह formula लगेगा तो यहाँ पर प्लस आ जाएगा इधर side 1 और जो 2 यह होगा यह divide में चला जाएगा समझे रो ना मेरी बात हो को 2 under root 3 by 2 divide by 2 ठीक है तो यहाँ पर आप cos square 15 degree का value बोल सकते हो 2 plus under root 3 divide by 4 अब आप से सेक square theta भी पूछ सकता है तो वह भी आपको ध्यान रखना है ठीक है मेध्य आप समझ के होगे यह question बहुत easy था लेकिन आपको concept यह सारे पता होने चाहिए जैसा नहीं कि एक सारे concept